Haryana के पूर्व सीएम om prakash chautala की मुश्किलें कम होती नजर नहीं आ रही हैं। दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने उन्हें चार साल की सजा दी है। chautala की तरफ से उम्र का हवाला देते हुए सजा में रियायत देने की मांग की गई थी, लेकिन कोर्ट ने उनकी सभी दलीलों को ठुकरा दिया। सजा के साथ chautala पर जुर्माना भी लगाया गया है। तो क्या है पूरा मामला जिसमें chautala को जाना पड़ रहा है जेल, देखते हैं ये रिपोर्ट। जुलाई में ही Haryana के पूर्व सीएम om prakash chautala jail की सजा काटकर बाहर आए थे। उन्हें जेल से आए एक साल भी नहीं हुआ था कि एक बार फिर वो जेल की चौखट पर पहुंच गए हैं। उन्हें एक और मामले में सजा सुना दी गई है और इस बार सजा मिली है चार साल की। दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने भ्रष्टाचार के मामले में chautala को सजा के साथ ही 50 लाख रुपए का जुर्माना देने का भी आदेश दिया है। इसके अलावा ओपी chautala की चार संपत्तियों को भी जब्त किया गया है। chautala पर आरोप है कि उन्होंने उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 2006 के बीच में आय से अधिक संपत्ति जोड़ी है। इस दौरान अधिकांश समय तक chautala Haryana के सीएम रहे थे। उन्नीस मई को Haryana के पूर्व सीएम को कोर्ट ने दोषी ठहराया था। छब्बीस मई को सजा का ऐलान होना था, लेकिन सजा पर बहस लंबी चलने के कारण इसे एक दिन टाल दिया गया और आज chautala को सजा का ऐलान कर दिया गया। chautala की ओर से अधिक उम्र और स्वास्थ्य का हवाला देते हुए सजा में रियायत देने की मांग की गई थी। साथ ही ये भी कहा गया कि उन्होंने जांच एजेंसियों का हमेशा सहयोग किया है, लेकिन कोर्ट ने chautala की दलीलें नहीं मानी और उन्हें चार साल की सजा सुना दी। इससे पहले दो हज़ार तेरह में om prakash chautala को शिक्षक भर्ती घोटाले मामले में दस साल की सजा सुनाई गई थी। साल दो हज़ार में जब om prakash chautala Haryana के सीएम थे, उस समय तीन हजार दो सौ छह शिक्षकों की भर्ती हुई थी, जिसमें गड़बड़ी पाई गई थी और इस मामले में दो हज़ार तेरह में ओपी chautala को दस साल की सजा सुनाई गई थी। दो जुलाई को ही उन्हें तिहाड़ जेल से रिहा किया गया था। DBLIVE की रिपोर्ट।